दुबई, कतर और सऊदी अरब से महंगा करेंसी Oman का है। कैसे महंगा है मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। और Oman में आते हैं तो क्या बेनिफिट है, अगर आप दुबई जाते हैं तो आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, अगर आप सऊदी अरब जाते हैं तो क्या बेनिफिट मिलेगा। Oman में अच्छा आपको बेनिफिट मिलेगा कि सऊदी अरब में आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा कि कतर में आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। मैं आपको इसी टॉपिक में मैं बात करने वाला हूँ। तो जल्दी जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने भाई को सपोर्ट कीजिए ताकि आपका भाई और भी अच्छी तरीके से आपको जानकारी दे सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर Oman में आ रहे हैं तो Oman का करेंसी यहाँ पे बहुत मतलब तीन नंबर पर आता है। पूरे वर्ल्ड में आपको Oman का करेंसी तीन नंबर पर आता है। कैसे? पहले नंबर पर कुवैत आता है। कुवैत का करेंसी कितना है तो अभी दो सौ पैंसठ की अड़सठ चल रहा है। उसके बाद दो नंबर पर आता है बहरीन। बहरीन का करेंसी कितना चल रहा है तो दो सौ सोलह सत्रह ऐसे ही चल रहे हैं। उसके बाद Oman का आता है तो Oman में मतलब कि दो सौ पंद्रह चौदह चल रहे हैं, ठीक है। तो ये ऐसे करके मतलब कि अगर आप Oman में आते हैं, अगर Oman का सैलरी इंटरव्यू देने जाते हैं अपने इंडिया में, तो इंटरव्यू के टाइम में आपका सैलरी कैसे लगता है? ऐसा तो नहीं है कि आपको हज़ार लगेगा, हज़ार दरहम तो बारह सौ दरहम तो पंद्रह सौ दरहम, ऐसा तो नहीं है। Oman में लगता है कि एक सौ पचास Omani reyal तो एक सौ दस Omani reyal तो सौ Omani reyal, ऐसे सौ में ही आपका रहेगा, हज़ार में नहीं पहुंचेगा, आपका सौ में ही रहेगा। ऐसे करके इंटरव्यू के दौरान में आपका सैलरी लगता है। अगर मान के चलिए कि अगर आपका सौ दरहम लगता है Oman में, Oman में अगर सौ रियाल लगता है, सॉरी सौ दरहम बोल दिया, सौ रियाल लगता है अगर Oman में, तो आपका कितना, कितना बनेगा इंडिया मनी में? तो मान के चलिए कि आपका इक्कीस हज़ार रुपये, इक्कीस हज़ार कुछ रुपये बनते हैं। तो अगर वही चीज़ अगर जैसे दुबई में लगता है कि एक हज़ार दरहम, बारह सौ दरहम, अगर Oman में ऐसे ही लगता एक हज़ार रियाल तो ग्यारह सौ रियाल ऐसे अगर लगता तो लोग तो लखपति हो जाते हैं, लोग लखपति हो जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं लगता है। हमारे Gulf कंट्री में जो भी कंट्री है, चाहे कुवैत ले लीजिए, Oman ले लीजिए, Saudi Arab, Qatar, Bahrain, Jordan, Dubai, कोई भी कंट्री ले लीजिए, सबका सेम सैलरी होता है, सबका सेम कैटेगरी होता है, बस करेंसी अलग होता है, करेंसी अलग होता है, सैलरी सेम होता है। अगर Oman में सौ Omani reyal पा रहे हैं तो दुबई जाएंगे तो आपको एक हज़ार रियाल दरहम मिलेगा, दुबई जाएंगे तो आपको एक हज़ार दरहम मिलेगा, सेम हो गया। अगर एक हज़ार दरहम का कन्वर्ट करते हैं इंडिया मनी में तो कितना बनता है? बाईस हज़ार रुपये। तो ऐसे ही अगर Oman का कन्वर्ट करते हैं सौ दरहम का तो बाईस हज़ार कुछ रुपये बनता है, सेम हो गया।
तो ऐसे ही करके हर कंट्री का भी सेम होता है। तो आपको कोई भी कंट्री में जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, कोई भी कंट्री में जा सकते हैं। लेकिन Oman country भी सही है, अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। कंपनी यहाँ पे बड़ी बढ़िया बढ़िया कंपनी है। ज़्यादातर यहाँ पे कंस्ट्रक्शन काम कंस्ट्रक्शन का काम होता है और मतलब कि ठीक ही है, कोई मतलब कि ख़राब नहीं है, अच्छा है। Oman में भी जा सकते हैं, दुबई में भी जा सकते हैं, सऊदी अरब, आपकी जिधर मर्जी आपका जहाँ का वीज़ा लगता है आप वहाँ पे जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। तो मैंने आपको बता दिया है यहाँ Oman के बारे में कि कितना करेंसी है, क्या यहाँ का सिस्टम होता है, सारी जानकारी आपको दे दिया हूँ। तो जल्दी जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने भाई को सपोर्ट कीजिए ताकि आपका भाई और भी अच्छी तरीके से आपको जानकारी दे सके। जय हिंद, जय भारत।